CDP Previous Year Questions Class 1.
चलिए फिर आज के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। अब क्वेश्चन को सिर्फ देखना नहीं है, देखो कभी भी हम बात करते हैं ना Privious Year Questions के एनालिसिस की, वो एनालिसिस है, वो याद नहीं रखना आपको कि इसका आंसर क्या है। उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि बाकी चार ऑप्शंस क्या कहते हैं, उस टॉपिक से किस किस तरीके से क्वेश्चन आ सकता है और आप कॉन्सेप्ट को समझ पाए कि नहीं समझ पाए, वो लैंग्वेज को आप समझ पाए कि नहीं समझ पाए क्वेश्चन के। आधा तो खेल पेडागॉजी में इसी बात का है। चलिए फिर बहुत ही बढ़िया, पहला क्वेश्चन है development is never ending process, this idea is associated with. आप मुझे एक क्वेश्चन ढूंढ करके दिखाइए, एक पेपर ढूंढ के दिखाइए जिसमें डेवलपमेंट के किसी भी एक प्रिंसिपल से क्वेश्चन ही ना आया हो। कोई ना कोई एक प्रिंसिपल जरूर आएगा, बल्कि चार पांच नंबर का टॉपिक है डेवलपमेंट अगर देखा जाए तो। डेवलपमेंट एक नेवर एंडिंग प्रोसेस है, यानी कभी ना खत्म होने वाली प्रक्रिया है। इससे रिलेटेड या ये जो आइडिया है ये किस एक बात से एसोसिएटेड है। पहला है प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी यानी निरंतरता का सिद्धांत है, प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन यानी एकीकरण का सिद्धांत है, इंटरेक्शन यानी अंतःक्रिया का, बातचीत मत मानिएगा इसको। फिर है इंटर रिलेशन मतलब परस्पर संबंध का सिद्धांत। ऑप्शन ए यानी principle of continuity, life long चलेगा आपका जो डेवलपमेंट है, जीवन पर्यंत चलेगा, जब तक आप हैं तब तक चलेगा, जब से आप फॉर्म हुए हैं कॉन्सेप्शन में, मतलब कॉन्सेप्शन के पीरियड से, जब से आपकी मदर ने आपको कंसीव किया होगा, यानी कि गर्भावस्था से शुरू हो गया कॉन्सेप्शन के टाइम से, और वूम्ब टू टूम्ब जाएगा, यानी आपकी गर्भ से कब्र तक जाएगा। डेवलपमेंट हमेशा चलता है, कभी नहीं रुकता, ग्रोथ एक टाइम के बाद रुक जाती है। ये सिंपल सिंपल सी बातें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। एक वर्ड को उठा के दूसरा लगा दे, थोड़ा सा क्वेश्चन बदल दे, वो उसकी अपनी मर्जी पेपर सेटर की, बट आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो ऐसा हो नहीं सकता कि आप 25 ना लाएं इस एक सीरीज से, मतलब एक वीडियो से नहीं, ये जो पूरी सीरीज है जितने भी वीडियोस इसमें होंगे एग्जाम तक। क्वेश्चन नंबर 2 है आपके सामने, motivation in the process of learning. Motivation अधिगम की प्रक्रिया में कैसा काम करेगा? पहला ऑप्शन है मेक्स लर्नर्स थिंक यूनिडायरेक्शनल, मतलब शिक्षार्थी को एक दिशा में सोचने के लिए मजबूर करेगा या दिशा देगा, एक दिशा में ही सोचने को कहेगा, या फिर मोटिवेशन की बात हो रही है ये, या फिर B option creates interest for learning among young learners, जो छोटे बच्चे हैं उनमें सीखने के लिए इंटरेस्ट पैदा करेगा, रुचि जागृत होगी, या फिर sharpens the memory of learners, मतलब मेमोरी अच्छी हो जाएगी आपकी मोटिवेशन से, या फिर differentiate new learning from differentiate new learning from old learning, पुरानी लर्निंग से, पुराने अधिगम से नए ज्ञान को, नए ज्ञान में आप अंतर कर पाएंगे because of motivation. क्या होगा आंसर इसका? ऑब्वियसली बी ही होगा, creates interest for learning among young children, मतलब छोटे बच्चों के बीच सीखने के लिए रुचि पैदा करता है। बी एफ स्किनर कहते हैं कि जो मोटिवेशन है, motivation is a एनएच यानी नेशनल हाईवे टू लर्निंग। भाई जो आपकी नेशनल हाईवे है यानी राष्ट्रीय राजमार्ग है, वहां आपकी जो गाड़ी है वो बहुत तेजी से आप भगा सकते हैं ऐसे यमुना एक्सप्रेस वे पर। और अगर हम बात करें तो जैसे आपकी जो मोटिवेशन अगर आपके अंदर है तो जैसे आपकी गाड़ी नेशनल हाईवे पे बहुत तेज भागती है, उसी तरीके से अगर आप मोटिवेटेड हैं तो आपकी लर्निंग की गाड़ी बहुत तेज भागेगी, यानी आप बहुत तेज गति से सीख पाएंगे, आपका इंटरेस्ट क्रिएट होगा। मोटिवेशन एक वो प्रक्रिया है जो किसी भी काम को शुरू करने, उसको जारी रखने और उसके अंत तक पहुंचने यानी उसको अचीव करने में आपकी मदद करती है। इसकी साइकिल में सिक्स स्टेजेस हैं, सिक्स स्टेप्स हैं। एन डी ए गार से आपको याद कराया हुआ है। N for need, D for आपका ड्राइव, फिर ए फॉर अराउजल, फिर आपका गोल डायरेक्टेड बिहेवियर आप करेंगे, फिर अचीवमेंट होगा, देन आपका रिडक्शन ऑफ अराउजल। तो ये पूरी कहानी है मोटिवेशन को लेकर। दो प्रकार हैं मोटिवेशन के जो इंपॉर्टेंट है, इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक, यानी आंतरिक और बाहरी अभिप्रेरणा। जो इंट्रिंसिक मोटिवेशन है वो पॉजिटिव मानी जाती है, उसको आप लॉन्ग लास्टिंग कह सकते हैं। उसका लोकस ऑफ कंट्रोल जो है वो आप में है, यानी सेल्फ में है, यानी बाहर नहीं है उसका रीजन। एक्सटर्नल को हम नेगेटिव कह देते हैं। किसी काम को शुरू करने में एक्सटर्नल हेल्प कर सकती है कि ठीक है तुम्हें रिवॉर्ड मिलेगा, लेकिन उसको जारी रखने में और उसके अंत तक उसको लाइफ लॉन्ग करने में या एक लंबे समय तक करने में वो चीज उतनी कारगर नहीं है। एक्सटर्नल मोटिवेशन उतनी इफेक्टिव नहीं है कि आपको सैलरी मिलेगी इसलिए जस्ट काम करो तो आप एक रोबोट बन के रह जाएंगे, मजा नहीं आएगा आपको काम में। ठीक है बात, तो ये एक छोटी सी बात हुई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये छोटी सी जो बातें हैं ना, ये जो एक्स्ट्रा में चीजें चल रही हैं, ये तो आप किताबों से पढ़िए, कहीं से भी पढ़िए, आधी दुनिया क्वेश्चन ही करा रही है, लेकिन ये जो डिस्कशन है ये इंपॉर्टेंट है, इसकी कीमत नहीं है। आगे बढ़ेंगे, Question number three, four distinct stages of children's intellectual development are identified by, यानी कि बच्चों के बौद्धिक विकास के चार अलग-अलग चरण किसने दिए हैं? पियाजे, एग्जैक्टली जीन पियाजे। जो जीन पियाजे हैं उनकी थ्योरी में इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की फोर डिस्टिंक्ट स्टेजेस, चार स्टेजेस कौन सी हैं? S P C F, sensory motor, pre operational, concrete operational और फॉर्मल ऑपरेशनल। अगर हम बात करें तो इंटेलेक्चुअल मतलब आपके इंटेलेक्ट का, आपकी बुद्धि का, आपके संज्ञान का, जिसमें सारी आपकी संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं हैं, सारी मेंटल स्किल्स हैं। The stage in which a child begins to think logically about objects and events is known as. बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। अगर मैं बात करूं यहां पर कौन सा, कौन सा वो चरण है, कौन सी वो स्टेज है जब बच्चा लॉजिकली सोचना शुरू कर देता है तर्क के साथ। ये है तो क्यों होगा, नहीं है तो क्यों नहीं होगा, मतलब तर्क आया बच्चे में। किस चीज को लेकर के? ऑब्जेक्ट्स एंड इवेंट्स। ऑब्जेक्ट्स और कोई इवेंट हुआ उसके सामने, उसने देखा, मान लीजिए कोई एक्सीडेंट ही है या कुछ भी है, इवेंट्स और ऑब्जेक्ट्स को लेकर के लॉजिक आने लग गया, वो तर्क लगाने लग गया, उसकी जो थिंकिंग है वो बेहतर हो गई। कौन सी स्टेज है? पहला है pre operational, concrete operational, sensory या फॉर्मल। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल बिल्कुल सही है, जिन लोगों ने आंसर दिया है फॉर्मल वो हो जाएगा गलत। ठीक, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में लॉजिक आता है, तर्क आ जाएगा बच्चे में, लेकिन यहां एक वो है ना, वो आता है आपका कंडीशन अप्लाई। कंडीशन अप्लाई कौन सी है कि ऑब्जेक्ट्स यानी कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स को लेकर के, मूर्त चीजों को लेकर। मूर्त क्या है? जिसको आप टच फील कर सकते हो, जिसको आप देख सकते हो। तो चाहे वो कोई इवेंट हो, कोई घटना घटी हो, कोई चीज हो, ये हो, ये हो, ये हो, कुछ भी हो, इन सब चीजों के बारे में लॉजिक, मतलब चीजों को देख करके लॉजिक वो लगाने लग जाएगा। और अगर हम बात करें अमूर्त तर्क की, अगर लिखा होता यहाँ think logically about abstract events, यानी अमूर्त चीजों के बारे में, तो ऑप्शन बदल करके आपका सी की जगह, बी की जगह डी हो जाता, फॉर्मल ऑपरेशनल। यदि एब्स्ट्रैक्ट वर्ड यूज कर दे तो भूल जाइएगा बी ऑप्शन को, फिर सिर्फ फॉर्मल है, एब्स्ट्रैक्ट थॉट आपका फॉर्मल में आएगा, यानी कि औपचारिक संक्रियात्मक में अमूर्त विचार की शक्ति आएगी, डिडक्टिव लॉजिक आएगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, which of the following is not a sign of an intelligent young child. एक इंटेलिजेंट यानी एक बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है intelligent. One who carries on thinking in an abstract manner, जो अमूर्त चीजों पर सोच पाए, ये तो इंटेलिजेंट का लक्षण है। ये तो अपने आप में एक हाई लेवल मेंटल टास्क है, एब्स्ट्रैक्ट चीजों पे सोचना हर कोई नहीं सोच सकता। फिर है one who can adjust oneself in a new environment, जो एडजस्ट कर ले, ये भी एक तरह की इंटेलिजेंस है। फिर है one who has the ability to cram long essays very quickly, बड़े बड़े एसेज को ऐसे चुटकियों में याद कर ले, जैसे वो चतुर रामलिंगम था थ्री इडियट्स में। या फिर one who has the ability to communicate fluently and appropriately, जो अपनी बात को प्रवाह, धारा प्रवाहिता के साथ, यानी पूरी फ्लुएंसी के साथ और अप्रोप्रिएटली सही ढंग से कह पाए, तो ये तो इंटेलिजेंट होने का लक्षण है। अगर हम बात करें हॉवर्ड गार्डनर की, तो 8 प्रकार की बुद्धि कही है उन्होंने, लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस बताई है, बाकी की भी उन्होंने बात की है। बताओ एक बार फटाफट सही, तो मैंने आंसर आपको बता ही दिया। वो व्यक्ति जो लंबे लंबे एसेज को क्रैम कर लेता है, याद कर लेता है। अब आप कहेंगे मेमोरी तो अच्छी है, लेकिन सिर्फ मेमोरी से तो काम नहीं चलेगा ना, ये तो रोट मेमोराइजेशन हो गया, रट्टाफिकेशन हो गया, रट्टा मारो हो गया, जो कि गड़बड़ है। तो हमें रट्टाफिकेशन नहीं लगवाना होता ना, बच्चों को एक्टिविटी करा के उनसे नॉलेज कंस्ट्रक्ट करानी है। ठीक, चाइल्ड सेंटर्ड education है, रटने को हम प्रमोट नहीं करते। रोट दिख जाए तो भाग जाना उस क्वेश्चन के आंसर से, ठीक है। रोट लर्निंग गलत होती है जब तक नॉट ना दिया हो क्वेश्चन में, ठीक। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 6 पर, which of the following is not related to the socio psychological needs of the child, यानी मनोदैहिक नहीं, मनोदैहिक नहीं कहेंगे, मनो सामाजिक कहेंगे इसको। मनोसामाजिक जो आवश्यकताएं हैं, सोशियो साइकोलॉजिकल नीड है, उससे रिलेटेड नहीं है कौन सा एक ऑप्शन। जब नॉट लिखा हो क्वेश्चन में, एक्सेप्ट लिखा हो, लीस्ट लिखा हो, तो ऐसे कान खड़े करके और ध्यान से आंसर करना होता है। ये रूल है हमारा सीटेट क्या कोई भी पेपर हो, अगर नॉट दे दिया पेपर में, अगर एक्सेप्ट दे दिया, अगर लीस्ट दे दिया ऑप्शन में, जिससे आपकी नजर बच जाती है और आपका ध्यान हो जाता है, क्योंकि ये क्वेश्चन आसान होते हैं जिनमें भी लीस्ट लिखा होता है, एक्सेप्ट लिखा होता है, नॉट लिखा होता है, यानी कौन सी एक चीज नहीं सही है, कौन सी एक चीज को छोड़कर किसके अलावा सबसे कम इंपॉर्टेंट कौन है, ये तीनों को देखते ही गलतियां बहुत होती हैं और ये आसान होते हैं क्वेश्चन, क्योंकि हम ध्यान से पढ़ते नहीं हैं। ठीक है बात। Regular elimination of waste products from the body, यानी शरीर से अपशिष्ट उत्पादों का नियमित उन्मूलन, जैसे हम वॉशरूम जाते, मतलब वॉशरूम क्या बोल रही हूँ, मलमूत्र कह सकते हैं आप, जो भी आप कहना चाहें, ठीक है। फिर है नीड फॉर कंपनी, यानी लोगों के साथ रहने की जो नीड है हमारे अंदर, बिल्कुल सोशल नीड्स नीड्स में से है। नीड फॉर एप्रिसिएशन और सोशल अप्रूवल, बिल्कुल है, जब भी तो हम सोशल बींग्स हैं ना, हम सामाजिक प्राणी हैं, बॉक्स में नहीं रह सकते। नीड फॉर इमोशनल सिक्योरिटी, तो सोशल और साइकोलॉजिकल नीड्स हैं जो इमोशनली और सामाजिक रूप से हमें सोशियो इमोशनल नीड्स भी कह सकते हो, लेकिन ये हमारी सामाजिक नीड्स नहीं है, ये हमारी फिजिकल नीड का पार्ट है। फिजिकल नीड्स कौन सी? शारीरिक आवश्यकताएं, कि आप सूसू पॉटी जाएंगे या बच्चा भी जाएगा जन्म से ही, ठीक है। तो ये हमारी शारीरिक आवश्यकताओं का हिस्सा है, ना कि सामाजिक और शारीरिक, सॉरी सामाजिक और इमोशनल यानी सामवेगिक, ठीक है बात। देखो कॉग्निटिव डेवलपमेंट सबसे ज्यादा एडोलेसेंस में होगा, मतलब हाई लेवल कॉग्निशन की एबिलिटीज आएंगी, हो तो पहले से ही रहा है। Which of the following will foster creativity among learners? Creativity से एक क्वेश्चन आपका आता ही है ctet में, पक्का है, इवन ज्यादातर एग्जाम्स में क्रिएटिविटी जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, यानी कि रचनात्मकता की अगर हम बात करें, क्रिएटिविटी मतलब कुछ नया, कुछ ओरिजिनल, कुछ फ्लेक्सिबल, कुछ उसमें बेहतरी के लिए कुछ डिफरेंट हो अगर मैं बात करूं तो क्रिएटिविटी को कौन सी एक चीज फोस्टर करेगी। और हमारा पूरा जोर रहता है कि बच्चा क्रिएटिव बने, सिर्फ रट्टा मारो ना बन जाए, ठीक। पहला ऑप्शन है emphasising achievement goals from the beginning of school of life, school life, या फिर coaching students for good marks in examination, teaching the students practical value of good education, या फिर providing opportunities to question and to nurture the innate talents of every learner. बताओ एक बार। अच्छा, आशीष कह रहे हैं डी लॉक कर दीजिए, बिल्कुल सही बात है। देखो ये वैसे भी पॉजिटिव होता है पेडागॉजी में अगर हम बात करें, providing opportunities to question and to nurture the innate talents of every learner. जो बच्चे में एक आंतरिक क्षमता है, हर एक बच्चे में कुछ ना कुछ टैलेंट है, आप उसको बाहर आने दें, ऐसी अपॉर्चुनिटीज दें जहां वो अपनी प्रतिभा को दिखा सके, ठीक है। तो ये एक बेसिक सी बात हुई, डी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा। जितनी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलेगी उतना वो दिशाओं में सोचेगा, ब्रेनस्टॉर्मिंग करेगा, डाइवर्जेंट थिंकिंग करेगा, out of the box thinking करेगा, ये सारी चीजें लेटरल थिंकिंग करेगा, ये सब चीजें क्रिएटिविटी से जुड़ी हुई हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर 8 है डिसलेक्सिया इज एसोसिएटेड विद। ये डिसलेक्सिया आप ढूंढिए जरा, पेपर उठा करके देखिए, जो लोग ये कहते हैं महान लोग कि प्रीवियस ईयर नहीं आते, कि डिसलेक्सिया से कब क्वेश्चन नहीं आया ctet में, ठीक। डिसलेक्सिया इज एसोसिएटेड विद, अब ऑप्शन सेम थोड़ी देगा। डिसलेक्सिया की अगर हम बात करें तो ये किससे एसोसिएटेड है? पहला ऑप्शन है reading disorder, behavioural disorder, mental disorder, mathematical disorder, ठीक है। रीडिंग डिसऑर्डर है, अब इसको चार तरीके से दे सकता है। पठन विकार है ये डिसलेक्सिया, जो ईशान अवस्थी को था किसमें, तारे जमीन पर में, तो इसलिए मैं एग्जांपल्स भी रिपीट करती हूँ कि आप एसोसिएट कर पाए बात को, ठीक है। तो हमने कितनी बार समझा है, बच्चा डॉग को गॉड पढ़ सकता है यहाँ, सौ को वॉज पढ़ सकता है यहाँ, है ना, बी को डी पढ़ सकता है यहाँ, ये सब किसमें है? डिसलेक्सिया के अंदर है। रीडिंग डिसऑर्डर है ये एक। बिहेवियरल डिसऑर्डर्स बहुत सारे होते हैं, अग्रेसिव होना और ये सारी चीजें। मेंटल डिसऑर्डर्स भी कई तरह के होते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं मैथमेटिकल डिसऑर्डर की, तो ये डिसकैलकुलिया होता, डिसकैलकुलिया कैलकुलेशन से रिलेटेड, डिसकैलकुलिया। बोलने से रिलेटेड होगा, भाषा संबंधित तो डिस्फेजिया हो जाएगा, है ना। तो ये छोटी छोटी सी चीजें हैं, अफेजिया भी कह देते हैं। The term curriculum in the field of education refers to, भाई education के फील्ड में, शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यक्रम नहीं, इसको चेंज कर लेना, पाठ्यक्रम तो सिलेबस होता है, पाठ्यचर्या लिखा हुआ है ये मानिएगा, पाठ्यचर्या जो है, और सिलेबस जस्ट पार्ट है करिकुलम का, ठीक, करिकुलम पार्ट नहीं है सिलेबस का, करिकुलम में मुझे नहीं पता क्या होगा, एक बार आंसर करो। पहला ऑप्शन है इवेल्युएशन प्रोसेस, दूसरा है text material to be used in the class को आप करिकुलम कहेंगे, methods of teaching and the content to be taught, overall programme of the school which students experience on a day to day basis. Curriculum की अगर हम बात करें, जो चीज हमारे कंट्रोल में नहीं है उसको लेकर के परेशान नहीं हो सकते ना। करिकुलम की अगर हम बात करें तो करिकुलम में आपकी हर एक एक्टिविटी, स्कूल में पैर रखने से लेकर बाहर निकलने तक जितनी भी एक्टिविटीज प्लान्ड हैं, हो रही हैं, आपकी प्रेयर से लेकर आपके बास्केटबॉल खेलने तक, सब कुछ क्या है, करिकुलम का हिस्सा है। सिलेबस क्या है, करिकुलम का हिस्सा है। टाइम टेबल क्या है, करिकुलम का हिस्सा है। हर चीज करिकुलम का हिस्सा है। सारी एक्टिविटीज आ जाएंगी ओवरऑल। सिर्फ ये इवैल्यूएशन या टेक्स्ट मटेरियल या मेथड नहीं, ये सब मिला करके ओवरऑल प्रोग्राम है करिकुलम। क्लियर हो गई बात। Children actively construct their understanding of the world is a statement attributed to, ये भी छह तरीके से पूछ चुका है सीटेट। कभी पूछेगा लिटिल साइंटिस्ट किसने कहा, कभी पूछेगा चिल्ड्रन कैन थिंक, ये वो दुनिया भर की चीजें। Children actively construct their understanding of the world, बच्चे सक्रिय रूप से अपनी समझ का निर्माण करते हैं, ठीक। क्या किसने कहा है? कोलबर्ग, स्किनर, प्याजे, पावलोव। बहुत आसान है, बहुत आसान है। प्याजे होगा, सिंपल। प्याजे कहते हैं बच्चा एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करता है नॉलेज को, ज्ञान का सृजन करता है, सक्रिय निर्माता हैं बच्चे, लिटिल साइंटिस्ट हैं, दे कैन बिल्ड नॉलेज, ये सारी चीजें।